बॉलिविड की एवर ग्रीन एक्ट्रस रेखा की खुबसूरती और कातिल अदाएं आज भी कई एक्ट्रस को मात देती हैं। वो आज भी उतनी ही खुबसूरत दिखती हैं जितनी बरसों पहले दिखती थी। लंबे समय तक उन्होंने इंडस्ट्री में राज किया और खुब पैसा और शोहरत कमाई। हाला कि फिल्मों से ज़्यादा रेखा अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में रहीं। रेखा की जिन्दगी का ऐसा ही किस्सा आपको इस पैकेज में बताएंगे जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते होंगे। एक फिल्म के सेट पर रेखा के साथ एक एक्टर ने गलत हरकत की। वो चट पटाती रही लेकिन उसने रेखा को छोड़ा नहीं। और वहां मौजूद सभी लोग तमाशा देख रहे थे। रेखा 15 साल की उमर में फिल्म दो शिकारी की शूटिंग कर रही थी। इस दोरान उन्हें पहले बताया नहीं गया था कि इस फिल्म में रोमंटिक सीन शूट किया जाएगा। लेकिन इतनी कम उमर में रेखा के साथ ऐसा सीन फिल्म आया गया। रेखा ने अपनी आत्म कथा रेखा द अंटोल्ड स्टोरी में उस किसे का खुलासा करते हुए बताया। कि 15 साल की उमर में एक्टर विश्वजीत ने उनके साथ रोमंटिक सीन करते समय अपना आपाख हो दिया था। दरसल फिल्म के डिरेक्टर राजा नवाथे ने विश्वजीत के साथ मिलकर प्लान बनाया था कि हीरो विश्वजीत को रेखा को किस करना था। प्लान के मताबिक हुआ भी यही। इस रोमांटिक सीन में डिरेक्टर के एक्शन बोलते ही विशुजीत ने रेखा को बाहों में भर लिया और लगबग पाँच मिनिट तक जबरदस्ती किस करते रहे जिसके दोरान रेखा चट पटाती रहें लेकिन फिर भी उन्होंने रेखा को नहीं छोड़ा और डिरेक्टर ने भी जानबूज कर कट नहीं बोला और सिर्फ तमाशा देखती रहे और पूरी यूनिट भी जम कर सीटी बजाती रहे रेखा के साथ इस हद तक गलत हुआ कि वो वहाँ बैठी रोने लग गई थी और फिल्म के डिरेक्टर भी सिर्फ तमाशा ही देख रहा था और चाहा कर भी सीन को कट नहीं बोला जिसके दोरान रेखा जी को काफी कुछ सेहन करना पड़ा कहते हैं कि रेखा के साथ इस फिल्म की शूटिंग के दोरान धोका किया गया था ये सीन स्क्रिप्ट में नहीं था और अचानक ही बिना एक्टरस की अनुमती के जोड़ा गया था बता दें कि लव लाइफ की तरह रेखा का बच्पन भी बदकिस्मत रहा रेखा के मा बापा एक्टर थे लेकिन पिता ने रेखा को कभी अपना नाम नहीं दिया और अलग रहने लगे जिसके बाद मा ने घर खर्च के लिए रेखा को कम उमर में ही एक्टिंग की दुनिया में उतार दिया आला कि रेखा को ये चकाचोंद वाली जिन्दगी बिलकुल मन्जूर नहीं थी लेकिन मा की इच्छा की खातिर उन्होंने अपना मन मार कर एक्टिंग की लेकिन जब उनकी छोटी बेहन ने एक्टिंग में कदम रखने का फैसला किया तब उन्होंने साफ इनकार कर दिया क्योंकि रेखा नहीं चाहती थी कि उनकी बेहन भी उसी दौर और मुश्किलों से गुज़रें जिनसे वो छोटी से उमर में गुज़री थी सब्सक्राइब करना ना भूले